श्री श्रीज्वाए नमस्तो अब्यम आप सभी को उमीद करते हों मैं आप सभी अच्छी हैं तो आज कठाका जो तरथिय दिवस है जिसकी कठाकसार मैं आपके साथने जैसे जैसे her करती हूं वही मैं आपको इस बीडियो में आपके लिए ले करके आई हूँ उम्मिद करती हूँ मेरी बीडियो आपको अच्छी लग रही होंगी तो श्री राम शिब महापुरान की कथा का आज तती दिवस है चलिए बीडियो शुरुआत करते हैं जहां प्रंडी जी ने कल छोड़ी थी वहीं से शुरुआत करते हैं इस बीडियो का तो सबसे पहले गुरुजी ने हमें बताया था कि जब भुले बाबा मा पारवती को अमरनात की गुफा में अमरनात की कथा सुनाने के लिए ले कहे थे तो उन्होंने नौ इसकंद सुने थे बाबा ने पूछा कि आपने कितने सकंद सुने हैं तो उन्होंने बूला कि नौ के बाकी में बाकी के में मा पारवती जबकी ले रही थी सो रही थी बार बार पर महादिब बाबा जी उनको जगा रही थे लेकिन वो नहीं उठ रही थी उनको नीन आ रही थी तो इसके क्रोध के कारण महादिब बाबा ने मा पार्वती को श्राप दिया था कि पार्वती तुम्हें बारवार नीन आ रही है तो पंडी जी ने पहले हमें यह बताया था कि मा पार्वती का चरित्र जो मचोरन का था वहां उसका वर्डन हम आगे की वीडियो में करेंगे उसके बाद मिश्टा जी ने हमें बताया कि हमें जीवों क्या बचा जीवों की सुरक्षा किस तरह से करनी चाहिए तो उसके लिए उन्होंने यहां सबरी अमबा का बिवरण दिया था पुछा कि यह इतने सारे जीव जानवर यहाँ पर क्या कर रहे हैं तो उनके पिता-जी ने उनसे कहा कि जब आपकी साधी हो जाएगी आपका बिवा हो जाएगा तब इन जीवों की बली दी जाएगी और इहां जो भी लोग आएंगे उनको इने बना करके खिलाया जाएगा तो इस कारण से ma सवर्यमबा वहाँ से भाग गई थी, वो वहाँ रोकी नहीं, मंदब छोड़ के अपनी साधि छोड़ के भाग गई थी. तो जब वहाँ से भागी तो वहाँ एक आश्रम में पहुंची और वहाँ के आश्रम में पहुंचने के बाद उन्होंने मातंग बाबा को सब कुछ बताया कि जीवों की हत्या होनी थी मैं उनको मरते हुए ऐसे नहीं देख सकती थी वो मुझे सही नहीं लगा इसलिए मैं वहां से भाग गई तो मातंग बावा ने उन्हें बताया कि अब तुम इस आस्रम में रहो और श्री राम जी की वक्ती करो तो मातंग बावा के कहने पर सब्री एंबा से श्री राम जी की बक्ती में दूब गई और ऐसी डूबी की राम जी को उनके द्वार आना ही पड़ा बोलो सियावर राम चंडर की जै जैसे गुरू जी हमें सुधरने के लिए कुछ ना कुछ बाग के ऐसे बोलते हैं जो हमें सीखने के लिए होते हैं तो उन्में से गुरू जी ने आज कुछ ऐसे वर्ड बताए जो मैं इस वीडियो में आपको बता रही हूँ सबसे पहला उन्होंने बताया हमें इसमरड दूसरा बताया द्रश्टी तीसरा बताया सब्द और चोथा बताया इस पर से अब इसका क्या आर्थ है कि अगर हम बाबा बोले नाद की या किसी भी पगवान देवते देव जो भी आप मानते हैं उनका इसमरड करेंगे भले आप उनके दर ना जा पाओ उनकी पूजा अरश्टना ना कर पाओ सिर्फ इसमरड में ही होगा तो उससे ही हमारा उधार हो जाएगा इसमरड होगा अगर हम उसको पूरा दिन पूरी रात इसमरड सक्ति में रहेगा तो वो हमारी दरश्टी के सामने आएंगे ही आएंगे तीसरा बोला उनके सब्द हम जो कथा सुनते हैं बोलते हैं हम उनका गुडगान करते हैं तो ये भी बावा देवते देव मादेव सुनते ही हैं और चोता होता है इसपर्स अगर हम बावा के मंदिर पहुंच जाते हैं सिवारे पहुंच जाते हैं उनको इसपर्स कर लेते हैं तो अगर हम इन चारों चीजों में से अगर एक वी चीज धारड कर लेते हैं तो हमारा उद्धार होना निष्चेति ही होता है हमें बाबा, देव, अतिदेव, महादेव या हम जिसकी बक्ती करते हैं वो हमें दर्सन देते ही देते हैं लेकिन इसमरड या द्रश्टी या सब्द या इस पर से हमारा प्रवर होना चाहिए इसमें किसी भी तरह का अभिमान ना हो ये हमें जरूर ध्यान में रखना चाहिए अब बात कर लेते हैं पत्र की एक पत्र आया था जिसमें जो शिहोर ही पोचा था उसमें एक स्त्री ने पूछा कि हम अगर अपना कारे बावा के यहां करवाने के लिए जा रही है जब हमारा कार रहा है तो हम बावा को क्या दें अपना कारे करवाने के लिए तो मिस्टा जी ने हमें बताया कि श्रीफल एक ऐसा फल है जिसे आपनी कार सिद्धी कार पूड के लिए जो हर कार के लिए प्रयूग में लिया जाता है वो आप मंदिर बाबा के सिवाले लेके जा सकते हो और हर एक देवी देवता हर एक जनम से लेकर के मरत्यू तक श्रीफल जो है वो हमें दिया ही रहता है मतलब हमारे पास होता ही है श्रीफल एक ऐसा फल है जो हमें जनम से लेकर के मरत्यू तक अगर हम किसी गुरू जी को भी निमंतर देने के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पे भी श्रीफल ही उनको दिया जाता है कि अब हमारे यहां पे खथा इन गुरू जी को करना है अर्था श्रीफल ही श्रीफल का एक स्वरूप है खथा में हमें बोला कि जब हम एक लोटा जल श्रीफलिंग पर चड़ाते हैं अर्पित करते हैं तो हम अगर बाबा से कुछ बोले या ना बोले अगर बोह जल हमारे घर से लीके जाया गया है तो बावा सुता ही हमारे घर की सारी बातें जान जाते हैं इसके बाद थोड़ा सा सुधामा के शरीतर के बारे में पंडे जी ना बताया था कि जब सुधामा देव की नंदन से मिलने के लिए जा रहे थे तो उनकी पत में सुसमा अपनी बड़ोसन के पास गहीं कि मुझे कुछ दे दो मेरे पती मेरे पती देव की नंदन से मिलने के लिए जा रहे हैं वो चावल फटग रही थी उनकी पड़ोसन तो उनकी जोली में सुस्मा की जूली में चावल दिये जैसे ही चावल जूली में रखे तो जूली फट गई तो सुस्मा ने जूली के चार इससे करके उन चावलों को जूली में रखा और जैसे वो अपने घर के लिए जाते गई आँखों से असरू बहते रहे और चावलों में टपकते गए तो और जाने के बाद अपने घर पहुँचने के बाद सुदामा जी को दिये कि ये आप तब वो समझ गए कि ये चावल इसके घर के नहीं है क्या बात है तो सिर्फ इस कपड़ा देख करके ही श्री किष्णे ने सुदामा को तीन लोग का राज दे दिया अब बात करते हैं आहुक और आहुका के जो हमने कल छोड़ दिया था गुरू जी ने कल छोड़ दी थी वो कथा का प्राड़म अब करते हैं आगे उनके बताया कि इनका बज़न जो था वो बहुत प्रवल था बहुत ज़्यादा प्रवल था तो पारवती मया ने महादेव जी से कहा कि जाओ तुम इनके परिक्षा लेके आओ तो जब महादेव जी इनके परिक्षा लेने के लिए गए तो वहाँ यतिनात महादेव उनका नाम था वह एक प्राहमर बन करके गई गुरू जी ने बताया कि हमारा पुष्टि मार के कहता है कि अगर कोई परम भगवतिय बैशनव जिसके माथी पर तिलक हो गले में तुलसी की माला हो अगर वह हमारे घर में आ जाता है तो उसी से हमारा उद्धार हो जाता है गुरू जी ने बोला कि अमरत पीने वाले देव हैं और बिस पीने वाले महादेव हैं फिर भी सबसे जादा जो किसी कारी के लिए पूछा जाता है तो बो महादेव के परिवार को ओड़ेव जब बाबा बोली नात यतिनात बनके आहुका आहुक के घर पहुँचे जो की बेल और बिलनी थे उनके यहां बाबा पहुँचे तो जैसे ही बाबा वहां पहुँचे नोने दरवाजा बजाया तो घर पर उस समय सिर्फ आहुका थी आहुक नहीं था तब दब बावा ने दरवाजा बजाया तो आहुका ने दरवाजा खूला और पूछा आप कौन है स्वामी आप कौन हो आप कहा से आई हो तो यतिनात महादी भी ने कहा कि मैं रास्ता बटक गया हूँ अब रात्री बहुत हो गई है मैं आपके यहां बिश्राम करना चाहता ह हूँ आहुका ने बोला कि नहीं प्रभू हमारे यहां हमारा घर चोटा है हम आपको कैसे रख सकते हैं आप यहां कैसे रखोगे हमारा घर बहुत ज्यादा चोटा है मैं आपके चरड दो देती हूँ खाना के लाद देती हूँ आप थोड़ा बिश्राम कर लो लेकिन आप यहां नहीं रुक सकते तो मादेब जी बाबा ने बोला यतिनात मादेब ने बोला कि नहीं मुझे तो हां रुकना ही है इतने में वहां आहुक पहुच गया और अपनी धरम पत्नी की बास सुन ली थुनने के बाद अधितिदेव से यानि कि यतिनात मादेब से बोला कोई बात नहीं, आप यहां रुक जाएए, आप अंदर सो जाना, मैं बाहर सो जाऊँगा, और मेरी पत्नी भी बाहर सो जाएगी, तो बाभा ने बोला कि नहीं ये श्रेष्ट नहीं है कि घर की इस तरी बाहर सुए तो आहुक ने बोला कोई बात नहीं है लोगों का मुझे कोई बत्लम नहीं है मुझे आप पर भी पूर्ण बरोसा है और अपनी पत्नी पर भी पूर्ण बरोसा है रात्री हो गई थी आहुक को नीन नहीं आ रही थी अंदर आहुका और बावा यतिनाद सो रहे थे आहुक ब्रमट करनी लगा था रात में तो वहां पर एक सूगर आ गया रात्री में उसने आहुक पर हमला कर दिया और वो उसको खा गया उसको नोच नोच के खा गया जब सुबह हुई तो उसकी पतनी आहुका उठी उसने देखा बाहर जा गई आहुका ने बाहर जा करके देखा कि मेरा पतनी तो मरा हुआ पड़ा है इसको कोई तितर तितर करके खा गया है कोई जंगली सूखर इसको खा गया है वहां रो रो कर अंदर गई और बाबा यतिनात को जगाया उस समय तक बाबा यतिनात महदेव नहीं जगे थे क्योंकि यह उनकी लिला थी क्योंकि वह उनकी परिक्षा ली रहते वह नहीं उठे उसके बाद उसने जगाने पर आहुका के जगाने पर बाबा उठे और बाहर दिखा कि वो आहुक मरा हुआ पड़ा है तो बावा ने आहुका से बूला कि मेरे कारण वस आपका पती आपके पास नहीं रहा तो आहुका बूली कि नहीं आपके कारण से नहीं ये तो जो ललाट पर लिखा के आए हैं वह इतना ही जीवन था इसलिए वो यहां तक ही जीवित रहे अब बस आप एक रबा मेरी उपर कर दीजिए तब माधिव जी ने पूछा कि क्या चाहिए आपको तो उन्होंने कहा कि यह मेरे जो पती के जो हिस्से बचे हैं उनको लाइए अगनी दीदीजिए मैं अपने पती के साथ ही सती होना चाहती हूँ जब अगनी दी जाने लगी वहां सती होने के लिए लास पर चेता पर बैट गए तब अगनी दीने के लिए वहां पर सिर्फ बावा ही थे जो बावा पांच चड़ के लिए आग के सामने समक्ष बैठे वह अपने असली स्वरूप यतिनात मादिव के रूप में आ गए और उन्होंने कहा आप दोनों खड़ी हो जाईए यतिनात मादिव ने आहुक और आहुका को बर्दान दिया और बोला कि मैं तुम्हें वर देता हूँ मेरे कारण आप एक रात्री अलग रही हो तुम्हारे अगले जनब में आहुक तुम नल बनोगे और आहुका तुम बिदर्व राज भीम की पुतरी दमियंती बनोगी और मैं हंस अफताल लूँगा और तुम दोनों को मिला दूँगा यह थी आहुक और आहुका की कानी आगे वड़नाया चंद्र की काया को ठीक करने का जिसे बावाशोमिश्वार माधिव की लूब में विगटेत हुए और उमीद करते हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी होगी श्रीशेवाय नमस तुभ्यम